हेलों वेल्कम बैक दोस्तों स्वागत अपनी योटूब चैनल गुड्डू अफीसियल वाइक में आज हम बात करने वाले हैं एक बार फिर नई इको लेकर आए हैं इस वीडियो के अनुद आप देखते तो एक से एक को पहतरीन है सब की सब 2019-21 मॉडल है 18 मॉडल भी है इसमे चैनल को सबस्क्राइब करके जाएं और हमारे चल्व पर ऐसी गारियां मिलती रहती हैं वह तो आप लोगों को पताई है तो किर्पा करके जारा-जारा वीडियो को शेल लाइक करके जिरूर जाएं और यह जो गाड़ी है 218 20 मौडल है 2019 20 मौडल है और देखी मैं आपको अंदर कर दिखा रहा हूं क्योंकि बारे सोरी आप लोग देखी रहे हैं कितनी बड़ी क्या बोलते हैं आप लोगों के लिए मैं का रहे कर आता हूं बढ़िया से बढ़िया का ले कर आते हैं यह यह पिपच्छिस नमबर वाइट इसके लिए आप लोग समा करने इस वीडियो में क्योंकि दूसरी चीज आपको नमबर दिया जाता है आप उससे पता भी कर सकते हैं तो देर मत कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को लाइक शेर जरूर करना है और चैनल पर नए आते हैं तो पूरे यूपी से अब साथ में और भी नए सैर हम जोड़ने वाले हैं आप लोगों की अगर महरबानी रही किरपा रही क्योंकि आप हुए यहां तक पहुचाया है तो जो है विडियो को लाइक चरूरूर करना धोया को क् i야 लाइक से ही आप क्या है हमें मोटिवेशन मिलना तो यह लोगden बाते हैं और यह जो ईको मिलेंगी कहा पर पर उन्हें बीज इकिस और सत्रे मॉडल तक आपको मिलने वाले इस जगह पर जादोपुर में मुझी परामें के पास यह दिए के नंबर पर कॉल टू करनी करनी आपको सारे कुछ हैं आप पता लग जाएगा और साथ में मारे चनल को सब्सक्राइब करके जाना है दोस्तों भी प्रोवैट कराया जाएगा आप लोगों के लिए आप लोग जो है वीडियो सही से नहीं देखते हैं सारी की सारी गाड़ियां एल्पीजी पास है फैस्ट और सेकेंड हैं बहुत ही भैतिन कंडिशन में बारिस हो इसलिए मैं अंदर से इस बार दिखानी पाया हूं ले लगी पास है अधारा उन्हें इस मॉडल हैं देखो यह चौती इको मैंने आपको दिखा दिया है बहुत ही बढ़िया कंडिशन क्वाल्टी में खड़ी है गारिया यह देखे यूपी असी नंबर आठानवे पंदा नंबर है इसका बैल सिल्वर सेड़ो कलर के यह को है बह है ठीक है दोस्टों और हमारी को सुरूफ होजाति है मतर्त टेलिव लाग रुपसे हैंक एक लाइक, 6398 सुरू हो जाती है मिल जाएगी आपको यह को सच्थर Oh को क्या करना है चैनल को सब्सक्राइब करना है दोस्टों सब्सक्राइब करने के साथ-साथ आप लोगों कोinkya क मिलते हैं और नमबर प्रोवैट किया जा रहा है तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में